ओम शंती ओम शंती ओम शंती ओम शंती ओम शंती वास्त में शिक्षा का उदेश हैं चरीत्रवान बनना शिक्षा का मूल उदेश हैं अंदकार से प्रकाश के और जाना शिक्षा का मूल धेए हैं बंदोनों से मुक्त बनना नशे का बंदन वेसनों का बंदन बुराई का इस संसार से जाने के बाद भी इस संसार में अमर बनना यह शिक्षा का मूल दिये हैं लेकिन आज के बच्चे पड़े लेके होने के बावजूद भी उनके संसकार नहीं बनते जा रहें क्यों मुल्यों की कमी मुल्यवान बनना यह शिक्षा का मूल दिये हैं आज अच्छी स्कूल किसकों कहते हैं जिनकी टाई अच्छी, बिल्डिंग अच्छी, बस्य अच्छी, रिजल्ड जादा, फी जादा, हम समस्ते अच्छी स्कूल, अच्छी स्कूल वो हैं जहां संसकार शिकाई जाते हैं, इसलिए संसकार शिकाना यह हैं शिक्षा का मैं तो काफी सरे स्कूलों में जाता हूँ कई बार तीचर्स कहते हैं सर आपका कारेकरम नहीं होगा क्योंकि हमारे बच्चों की परिश्या बहुत नजदी का रहे तो मैं उन टीचर्स को कभी कहता हूँ आप एक साल की परिश्या का इतना ध्यान दे रहे लेकिन यही बच्चे समाज में जाकर गे सुसाइड करेंगे नशा करेंगे किशी का मडर करेंगे तो उसके लिए आप कोई लेसन पढ़ा रहे वास्तों में यह परिश्या भी किशी ले ली जाती हैं ताकि यह बच्चे समाज की परिश्या में पेल न हो जाएं इसलिए वास्तों में शिक्षा का मूल उदेशाई चरित्रवान बनाना गुन्वान बनाना आज स्कुल कॉलेज बढ़ते जा रहे लेकिन तो भी हस्पिटल बढ़ते जा रहे आज जेल भरते जा रहे पुली स्टेशन भरते जा रहे कोट गचरी बरती जा रहे क्यूं? मुल्यों की कमी अगर इस समाज के मुल्य खतम हो जाएंगे यह संसार में चलना फिरना बड़ा मुस्किल हो जाएगा इसलिए मुल्यों को सिकाना पहले जमाने में बच्चों को गुरुकुल में रखते थे और उन गुरुकुल में बच्चों को संसकार की बाते शिकाई जाती थी क्योंकि संसकार शिकाने से भविश्य में आने वाले प्रॉब्लिम समश्या उसके पर वो बच्चे पास हो जाते हैं और समाज में एक अच्छे नागरी बनाना, यह है शिक्षा का उद्देश, लेकिन आज बच्चों की क्यवल IQ डेवलप की जाते हैं, जैसे टेबल के चार पाउं होते हैं, अगर एक ही पाउं हैं, तो टेबल हिल जाएगा, गिर जाएगा, इसी तरह विद्यारती जिवन में, विद्यारती के चार पाउं मुझबूत चाहिएं, एक IQ, दुसरा EQ, तिसरा MQ, चवता SQ